दोस्तों, असेसमेंट ईयर 2023-24 यानी फाइनेंशियल का जो ईयर होता है वो 2022 और 23 का जो रिफ़ंड आपने फाइल किया था उस रिफ़ंड का जो अमाउंट है वो अभी क्रेडिट होना शुरू हो गया है। आपका रिफ़ंड प्रोसेस में होना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं जैसे ही रिफ़ंड को आपने फाइल किया उसके बाद आपने वेरीफाई किया और उसके बाद आपका रिफ़ंड प्रोसेस में जाता है। लेकिन रिफ़ंड को प्रोसेस होने के बाद में आपके अकाउंट में क्रेडिट होना होता है। जैसे ही आपके अकाउंट में रिफ़ंड क्रेडिट होता है तो आपके अकाउंट में डेटा मिसमैच होते हैं, या फिर आपका नाम मिसमैच होता है, या फिर आपके अकाउंट में जो नाम होता है और वो जो आपके आधार कार्ड या pan card में जो नाम होता है अलग-अलग नाम होते हैं, तो रिफ़ंड आपके अकाउंट में नहीं आएगा और आपके पास इस प्रकार का मैसेज आएगा जिसमें लिखा होगा रिफ़ंड फेल्ड और उसका रीज़न लिखा होगा कि आपका जो नाम है pan card में कुछ और है और आपके bank account के अंदर में कुछ और नाम है। कि जब भी आपका रिफ़ंड प्रोसेस होता है तो आपने उससे पहले आपका रिफ़ंड क्रेडिट होने से पहले आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका है, लेकिन एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि आपके जो pan card में नाम है, आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी, आपका नाम हो गया। नाम से मेरा मतलब है जैसे आपका नाम लिखा हुआ है स्पेस के साथ में वैसा ही नाम आपका बैंक में होना चाहिए। अगर आपके नाम के आगे बैंक में फॉर एग्जांपल अगर आप सैलरी पर्सन है और उसके आगे रैंक लगी होती है तो आपने उस रैंक को रिमूव कराना पड़ेगा। अगर आप उसको रिमूव नहीं करवाओगे तो आपका जो नाम है वो रैंक के साथ में आपका नाम बन गया और ऐसा नाम pan card के अंदर आपका नहीं होगा। उसके लिए आपको बैंक में जाना पड़ेगा और आपके नाम में करेक्शन कराना पड़ेगा। नाम को एडिट करके आपकी रैंक को रिमूव करके उसके बाद आपका जो नाम pan card के अंदर है वही नाम आपका bank account में होना चाहिए और वही नाम आपका pan card और आधार कार्ड और बैंक तीनों में एक जैसे नाम होंगे। उसके बाद ही आपका अकाउंट वैलिडेशन होगा और आपका रिफंड आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा। रिफंड क्रेडिट होने से पहले आपके पास में एक जीमेल पे ऐसा मैसेज आएगा जिसमें लिखा होगा your refunded amount, जो भी आपका अमाउंट होगा वो शो करेगा। उसके बाद में जैसे ये मैसेज आता उसके छः से सात दिन आगे जो दिन होते हैं वो आपके बैंकिंग डे होते हैं, जिसमें बैंक की जो छुट्टी है उसको ना काउंट करके आगे सात दिन काउंट किया जाता है। उस सेवन डेज़ के अंदर में कभी भी अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। अगर आपका अकाउंट वैलिडेशन है और आपके अकाउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो वो रिफंड आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। इन केस अगर आपने आईटीआर में कुछ फॉल्ट है या फिर आपका जो अकाउंट है उसके अंदर में इस प्रकार का लिखा आ रहा है कि your account is not ineligible for validate या फिर आपका अकाउंट में रिस्ट्रिक्शन फॉर रिफंड के लिए ऐसा लिखा आ रहा है, तो फिर आपको पहले उसको ठीक करना पड़ेगा, तभी आपके अकाउंट में रिफंड आएगा। तो ये जितने भी एरर हैं, जितने भी आपको ये इश्यूज आ रहे हैं रिफंड के, आपको पहले इसको करेक्ट करना पड़ेगा, तभी रिफंड आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा।
आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है, आपके रिफ़ंड में कोई इश्यूज है या फिर आपका रिफ़ंड प्रोसेस नहीं हो पाया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।